चिराग पासवान के कारण पासवान समाज, तो मुकेश सहनी के कारण सहनी यानी कि निषाद समाज, और अपने अपमान के कारण भूमिहार समाज भारतीय जनता पार्टी से दूर हो रहा है। और इस बात की चर्चा अब भारतीय जनता पार्टी के संगठन के अंदर जोर शोर से हो रही है। हर नेता इस बात पर विचार विमर्श करने के लिए कह रहा है कि आखिरकार ये जातियां अगर भारतीय जनता पार्टी से दूर होंगी तो फिर आने वाले लोकसभा के चुनाव में भाजपा का क्या होगा और इनकी भरपाई कैसे होगी, इस पर क्या विचार चल रहा है। सुशील मोदी जो बिहार के उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्होंने भी कुछ दिन पहले इसको लेकर सवाल उठाया था कि स्वर्ण जाति के एक खास वर्ग का हमसे दूर जाना हमारे लिए शुभ नहीं है। सुशील मोदी ने यह साफ तौर पर कहा था और अब कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी संगठन के अंदर बड़े बदलाव पर चर्चा कर रही है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इसके पहले कोशिश हुई थी कि युवा नेतृत्व को आगे भेजा जाए, युवा नेतृत्व के सहारे सामाजिक समीकरण को साधा जाए, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगने लगा है कि युवा नेतृत्व के सहारे किसी भी जाति को साध लेना, किसी भी उस जाति के पूरे के पूरे वर्ग को एक साथ अपने पाले में खड़ा कर लेना संभव नहीं है, बल्कि उसके लिए अनुभव वाला नेता चाहिए जो काफी समय से समाज के नेता के तौर पर स्थापित है और उसको लोग समाज के नेता के तौर पर देखते हैं। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए तैयारी अभी से शुरू कर दी है और पार्टी के अंदर लगातार विचार विमर्श चल रहा है कि आखिरकार भूमिहार समाज दूर हुआ तो इसको फिर से वापस कैसे लाया जाएगा या इसकी भरपाई कैसे होगी। दूसरी बात कि मुकेश सहनी की नाराजगी के कारण यह एकदम साफ हो चुका है कि जो सहनी समाज है, जो मल्लाह समाज है, वो भारतीय जनता पार्टी से दूर जा चुका है और वो एक तरफा मुकेश सहनी के साथ बोचहा में खड़ा दिखा और हो सकता है कि आगे वो राजद के साथ भी चला जाए, लेकिन भाजपा के साथ नहीं जाएगा। और मुकेश सहनी की अगर नाराजगी ऐसी रहती है तो यह भाजपा के लिए नुकसानदायक हो सकता है। और इसको लेकर भी चर्चा चल रही है कि कैसे मल्लाह समाज के कारण जो नुकसान होगा उसकी भरपाई हो पाए। तो तीसरे नंबर पर चिराग पासवान की चर्चा हो रही है कि चिराग पासवान के कारण अब सीधे तौर पर पासवान समाज खुलकर मुखर होकर भारतीय जनता पार्टी का विरोध करने लगा है। जिस प्रकार से चिराग पासवान से बंगले को खाली करा लिया गया, जब बंगला खाली हुआ तब उसके बाद से ज्यादा ही गुस्सा भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पासवान समाज में देखने को मिल रहा है, क्योंकि चिराग पासवान ने भी अपने गुस्से का इजहार किया। उन्होंने साफ तौर पर कहा था, खुले तौर पर, कि जब जो लोग वहां पर मकान खाली कराने आए थे, बंगला खाली कराने आए थे, उनके द्वारा रामविलास पासवान की तस्वीरों को पैरों से रौंदा गया, जूता पहनकर उसको कुचल दिया गया, रौंदा गया। अगर रामविलास पासवान के बारे में हम बात करें तो रामविलास पासवान की स्वीकार्यता पासवान समाज में अभी भी अन्य नेताओं से ज्यादा है।
और पासवान जो समाज जो है, अभी भी पासवान समाज को चिराग पासवान हो या फिर पशुपति पारस हो, वो रामविलास पासवान के नाम पर ही अपने तरफ गोलबंद करने की कोशिश में है। और भारतीय जनता पार्टी के अंदर चर्चा इस पर चल रही है कि पशुपति पारस के आने से कोई फायदा नहीं हुआ है, यानी कि पशुपति पारस खुद तो आ गए हैं, खुद तो केंद्र में मंत्री पद पा गए हैं, लेकिन पशुपति पारस के आने से पासवान समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं आया है, बल्कि पासवान समाज अभी भी चिराग पासवान के साथ है। और इन सबको लेकर अब समस्या भारतीय जनता पार्टी के लिए बढ़ती जा रही है कि आखिरकार सबसे पहले चिराग पासवान जब दूर हुए, चिराग पासवान जब से जब नाराजगी बढ़ी भारतीय जनता पार्टी की, तब पासवान समाज भाजपा से दूर हुआ। इसके बाद से मुकेश सहनी का मामला सामने आया। जब मुकेश सहनी को भारतीय जनता पार्टी ने एनडीए से बाहर निकाला, उनकी मंत्री पद छीन ली गई, तब मुकेश सहनी की नाराजगी के कारण निषाद समाज, जो मल्लाह समाज है, वो पूरा का पूरा भारतीय जनता पार्टी से कट चुका है। और अब भूमिहार समाज को लेकर चर्चा है कि भूमिहार समाज भी अब अपने अपमान के कारण या अपने सम्मान सम्मान नहीं उतना मिल पा रहा है, इसके कारण अब भूमिहार समाज भी भारतीय जनता पार्टी से कट चुका है। सोशल मीडिया पर एक दो दिन पहले की भी तस्वीर शेयर की जा रही है, जब अमित शाह बिहार आए थे और वीर कुंवर सिंह के जयंती को लेकर के वहां पर काफी कुछ किया जा रहा था, तब उस फोटो में दिख रहा है कि अमित शाह के साथ बिहार भाजपा के तमाम नेता एक बड़े से माला के अंदर हैं। वहीं जो विधानसभा के स्पीकर हैं विजय सिन्हा, जो जाति से भूमिहार है, वो चुपचाप अकेले मंच पर किनारे हाथ में हाथ में हाथ डालकर खड़े हैं, मतलब कि वो अकेले खड़े हैं। और अमित शाह के साथ बाकी के नेता, चाहे वो संजय जायसवाल हो या फिर अन्य कोई भी नेता हो, वो उनके साथ माला के अंदर है। और इसको लेकर कहा जा रहा है कि भूमिहारों का इतना ही इज्जत भारतीय जनता पार्टी करती है। और सोशल मीडिया के सहारे धीरे धीरे किस प्रकार से माहौल बदलता है, वो बोचहां उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी को देखने को साफ तौर पर मिला है, जहां भूमिहार समाज की नाराजगी के कारण भारतीय जनता पार्टी को साढ़े छत्तीस हजार के मतों के बड़े अंतर से चुनाव हारना पड़ा था। बाकी अब यह तो देखने वाला विषय होगा कि युवा नेतृत्व को किनारे करके हर समाज से किस नेता को आगे किया जा रहा है, इसे समझने की कोशिश इस प्रकार से कीजिए कि अगर भूमिहार समाज का कोई बड़ा नेता है जो पहले से भूमिहार समाज में सबसे ज्यादा स्वीकार किया जाता रहा है, तब भारतीय जनता पार्टी उस नेता की जिम्मेदारी बढ़ाएगी, उसे सक्रिय करेगी और युवा नेतृत्व को उसके पीछे रखेगी, यानी कि अनुभव का सहारा लेगी। इसी प्रकार से अन्य जातियों को लेकर भी किया जाएगा। बाकी आने वाला वक्त बताएगा कि भाजपा क्या कुछ फैसला लेती है और आगे इससे जुड़ी हुई जो कुछ जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।